तो बहुत ही अच्छा देता है, प्लस आपके बालों को लंबा और घना बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है फ्रेंड्स। और जो आपके बालों में एक साइन एक कलर ऐड करता है, आप देख के बहुत ज़्यादा खुश होने वाले। Hello my YouTube channel Anita natural beauty में आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है। आई होप फ्रेंड्स आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स वो है निशा मेहंदी। फ्रेंड्स निशा मेहंदी से बहुत ही अच्छा हेयर पे कलर आता है और बहुत ही कम टाइम पे बहुत ही अच्छा कलर लेकर आता है। नेचुरल मेहंदी है ये, तो हर कोई अपने हेयर पे इसका यूज कर सकता है और इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। फ्रेंड्स मैंने अपने हेयर के लिए इस तरीके से तीन लिया है, आप लोग देख सकते हैं। फ्रेंड्स इसको हम साइड में करते हैं और हीना घोलने का सही तरीका क्या है वो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको भी इस तरीके से एक पैन ले लेना है, उसमें आपको ले लेना है एक ग्लास वाटर, हमें इसमें ऐड कर देना है। अगर आपके हेयर की लेंथ ज़्यादा हो तो आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रेंड्स तो इस मेहंदी के पानी को हमें कैसे बनाना है वो इंग्रेडिएंट्स हम देख लेते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको भी आंवले ले लेने हैं, दो से तीन आप आंवला ले सकते हैं। इसको हमें छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमको इसको पूरे अच्छे तरीके से इसको कट करना है और जो ये बीज है वो हमें इसे अलग कर लेना है। फ्रेंड्स अगर अलग से आप आंवला नहीं लगा पाते हैं, आपके पास टाइम नहीं होता है अपने हेयर के लिए ज़्यादा, तो इस तरीके से आप आंवले को, जो ताज़ा आंवला होता है फ्रेंड्स वो हमारे हेयर के लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता है और हमारे हेयर की ग्रोथ को अच्छा करता है, हमारे जो पतले हेयर हैं उसको मोटा बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो इस तरीके से हम इसे पूरे कट कर लेना है। अब हमें ले लेना है फ्रेंड्स जिंजर, इस तरीके से हाफ टुकड़ा हमें एक इंच जिंजर ले लेना है, उसको भी अच्छे से हमें इसमें कट करके डाल देना है। फ्रेंड्स जिंजर हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। जहाँ पे हमारे हेयर नहीं आ पाते हैं, ग्रो अच्छे से नहीं कर पाते और झड़ चुके बाल वापस नहीं आ पाते हैं, तो उसको बढ़ाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अब हमें ले लेना है फ्रेंड्स इस तरीके से ऑनियन, हमें ले लेना है इस तरीके से। और फ्रेंड्स ऑनियन फ्रेंड्स ध्यान देंगे कि आप छोटा वाला लें तो ज़्यादा अच्छा होता है आपके हेयर के लिए, इसे भी हमें ले लेना है। अगर फ्रेंड्स छोटा वाला ना हो तो आपके घर पे जो हो वो आप ले सकते हैं। इस तरीके से आपको कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने दो ऑनियन इसमें ऐड किए हैं। फ्रेंड्स ऑनियन में सल्फर की मात्रा ज़्यादा होती है जो हमारे हेयर की ग्रोथ को डबल करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके से हमें कट करके सभी चीज़ों को ऐड कर देना है। उसके बाद ले लेना है फ्रेंड्स इस तरीके से हमें वन टेबल स्पून चाय की पत्ती। फ्रेंड्स चाय की पत्ती आप कोई सा भी ले सकते हैं, जो आपके घर में आप यूज करते हैं कोई सा भी आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स तो आप लोग देख सकते हैं सभी चीज़ों को हमने ऐड कर दिया है। अब लेके चलती हूँ मैं आपको अपने किचन में, देखते हैं इस वाटर को हमें रेडी कैसे करना है। फ्रेंड्स गैस को ऑन करने के बाद थोड़ी देर के लिए अच्छे से हमें बॉईल होने के लिए इसे छोड़ देना है। फ्रेंड्स तो आप लोग देख सकते हैं इसमें अच्छे से अब बॉईल आने लगा है। तो फ्रेंड्स आपको भी इसी तरीके से थोड़ी देर इसको अच्छे से बॉईल करना है और बीच बीच में इस तरीके से आपको चलाते रहना है।
फ्रेंड्स तो देख सकते हैं आप लोग अच्छे से बॉयल होने लगा है ये। फ्रेंड्स तो वीडियो में इसी तरीके से बने रहिएगा ताकि इसको घोलना कैसे है, घोलने का सही तरीका क्या है, वो सभी चीज़ें आपको पता चल जाए। फ्रेंड्स तो आप लोग देख सकते हैं हमारा वाटर रेडी हो चुका है। अब हमें गैस को बंद कर लेना है और इसे स्टेनर की मदद से छान लेना है इस तरीके से। के लिए हमें ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, इसको गर्म में बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। तो इस तरीके से पानी को ठंडा होने देना है जब तक इस मेहंदी को हमें एक बाउल में इकट्ठा कर लेना है। मैंने तीन पैकेट अपने लिए लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो इस तरीके से तीनों हमें ले लेना है। मेहंदी को हमें इस तरीके से साइड में करना है, बीच में हमें वाटर डालते हुए इसको मिक्स अच्छे से कर लेना है। फ्रेंड्स तो इस तरीके से हमें ऐड करना है और मिक्स करना है। एक हमें स्मूथ साइज का पेस्ट बनाना है। आपको भी अच्छे से इसको मिक्स करना है इसी तरीके से। और फ्रेंड्स ध्यान दें कि थोड़ा सा भी इसमें लम्स ना हो, इस तरीके से बिल्कुल भी गुठली नहीं होना चाहिए आपकी मेहंदी में। फ्रेंड्स अगर कम समय में अच्छे आप अपने हेयर पे कलर चाहते हैं तो एक बार इसको ज़रूर यूज करिएगा। आपको भी फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपको आपके हेयर बहुत ज़्यादा अच्छे लगने वाले हैं। तो इस तरीके से हमें फ्रेंड्स घोल लेना है, बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स तो आप लोग देख सकते हैं मैं मेरा मेहंदी घुल चुका है। और फ्रेंड्स इसको मैं बहुत टाइम से अपने हेयर पे अप्लाई कर रही हूँ। मेरे हेयर काफ़ी ज़्यादा सिल्की, स्मूथ और शाइनी भी इसी से हैं। मैं हफ्ते में एक दिन जरूर लगाती हूँ या पंद्रह दिन में एक दिन आप भी जरूर लगाइए अपने हेयर पर अगर आपके पास टाइम नहीं होता है। आप वाकई में फ्रेंड्स अगर इस मेहंदी को आप इस तरीके से घोल कर लगाते हैं तो ये कलर, फ्रेंड्स मैं अपने हाथ में इसे थोड़ा सा लगा के दिखाती हूँ आपको, तो इस तरीके से। और फ्रेंड्स ये तुरंत ही बहुत ही अच्छा कलर लेकर आता है। और इस तरीके से आपको क्लीन कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा ये कलर लेकर आया है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आपके हेयर पे भी लेकर आता है। और फ्रेंड्स अगर आप इस मेहंदी का अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो आपको नाइट में इस तरीके से आपको घोल लेना है। उसके बाद सेकेंड डे मॉर्निंग में अपने बालों को अच्छे से वॉश करना है। बाल बिल्कुल भी आपके गंदे नहीं होने चाहिए, साफ बालों में आपको इसको अप्लाई करके छोड़ देना है। और फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि आपको अपनी मेहंदी लगाने के बाद एक पॉलीथीन से अच्छे से कवर करना है, खुले हवा में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। फ्रेंड्स जब हमारी मेहंदी काफ़ी ज़्यादा जब ड्राई हो जाती है फिर हम अपना हेड वॉश करते हैं तो हमारे जो हेयर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हमें ड्राई लगने लगते हैं जब सूख जाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि आपकी मेहंदी लगाने के बाद आपके बाल बिल्कुल भी ड्राई फील ना हो तो आप उसको अच्छे से पॉलीथीन से कवर करना है आपको। और एक, एक से डेढ़ घंटे के बाद आपको सादे वाटर से अपने हेयर को क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको नाइट में ध्यान रखें फ्रेंड्स, नाइट में आपको सरसों के तेल से अच्छे से बालों में मसाज करना है और फिर सेकेंड डे आप शैम्पू कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, मैंने जैसा बताया अगर वैसे ही आप फॉलो करते हैं सेम टू सेम तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आप लोग को थोड़ी सी भी यूजफुल लगती है, पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, एक लाइक करिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोगों के साथ की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो आप लोग भी अपना साथ और प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिए ताकि मैं अच्छी अच्छी और भी अच्छी अच्छी वीडियो आगे आप लोगों के लिए ला पाऊँ। तो वीडियो और मेरी यूट्यूब छोटी सी फैमिली का अगर हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको जरूर प्रेस करिएगा। और फ्रेंड्स, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो एक कमेंट जरूर करिएगा कि आपके लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद।